Hello to all of you. I am Mrityunjay Rai and I most welcome to all of you in this beautiful session of modern history. नमस्कार, मैं मृत्युंजय राय और मैं आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel scaleup ias में। और आज हम बात करेंगे modern history. Modern history में हम लोगों ने एक लंबा वीडियो शूट किया था, पार्ट वन उसका लगभग एक घंटा तेरह चौदह मिनट का है, वो आपने देख लिया होगा मैं उम्मीद करता हूं। उसके बाद ये वीडियो है उसी सेगमेंट को आगे, that was the introduction of modern history. और अब हम बात करेंगे टॉपिक वन, जिसमें हम बात करेंगे अभी पोर्चुगीज की। देखिए, आपको पता होगा कि भारत आने वाले यूरोपियों में सबसे पहले पोर्चुगीज आए थे और पोर्चुगीज में भी सबसे पहले आने वाला जो बंदा था वो था Vasco da Gama. Vasco da Gama 1498 में वास्को डिगामा भारत आया है और ये एक गुजराती गाइड है, गुजराती गाइड, उसका नाम है अब्दुल मजीद। उसके हेल्प से ये भारत में केरला कालीकट पहुंचा है, कालीकट केरल, ठीक है। कहां पहुंचा है भारत में? केरला कालीकट पहुंचा है वो। और किसकी हेल्प से पहुंचा है? तो वास्को डिगामा 1498 में, जो कि गुजराती गाइड है, तो वह अब्दुल मजीद की हेल्प से कालीकट केरल आया है। कहां आया है? कालीकट केरल आया है। आइए हम लोग बात करेंगे इसके आगे। कालीकट केरल में वो मिलता है, कालीकट का किंग है Zamorin, king of Calicut, he was Zamorin. और वह जमोरिन से मिला और जमोरिन हेल्प्ड हिम। अब सवाल ये उठता है कि वो जमोरिन से मिलने ही क्यों गया? दरअसल उसे भारत में व्यापार करना था, वो भारत में भजन करने नहीं आया था। और भारत में जैसे ही वास्को डिगामा अब्दुल मजीद की सहायता से आया है, यहां से कुछ सवाल है, जिस उन सवालों में एक बात आपको और जान लेना है कि वो कैसे आया है, तो नोट कर लीजिए, via Cape of Good Hope, via Cape of Good Hope. कैसे आया है? केप ऑफ गुड होप के सहारे। और ये केप ऑफ गुड होप कहां पे है? तो Cape of Good Hope Cape Town South Africa में है। कहां पे है? Cape Town South Africa. Cape of Good Hope is in Cape Town South Africa. तो वो केप ऑफ गुड होप में आया है, केप टाउन में आया है, केप टाउन के रास्ते वो भारत पहुंचा है अब्दुल मजीद की सहायता से। और एक सवाल और पूछता है, खास तौर पे छोटे एग्जाम्स में हालांकि ये पूछा जाने वाला फैक्ट है, बट मेरा जो मानना है वो इंटीग्रेटेड तैयारी कराई जाए, कोई ऐसा फैक्ट मिस ना हो। कई बार यूपीएससी भी फैक्ट्स पे गेम खेल जाती है, तो एक कंप्रिहेंशन और कंप्लीट स्टडी का मतलब है कि you must aware almost things. तो आपको पता होना चाहिए कि जिस जहाज से आया है उस जहाज का नाम था गैरीब्रल। इसके जो शिप का नाम है वो नाम है गैरीब्रल, गैरीब्रल। तो Vasco da Gama arrive in India with the ship Gabriel, उसके जहाज का नाम गैरीब्रल है, ठीक है। चलिए अब ये जमोरिन में, जमोरिन से मिला कालीकट में। Zamorin was Hindu king and Zamorin permitted him to establish their trade and Arabian opposed Vasco da Gama. Note down कि इसके बाद क्या हुआ, तो अरेबियन ट्रेडर्स, हाँ आपको क्लास में मैं बार बार कहता हूं नोट डाउन करते रहना, ठीक है, ऐसे हाथ पे हाथ धर के नहीं बैठना है, कथा नहीं सुननी है, सिर्फ नोट डाउन करना है। Arabian traders, Arabian traders opposed Vasco da Gama. जितने भी हमारे अरबी ट्रेडर्स थे, इन सारे अरबियन ट्रेडर्स ने क्या किया, वास्को डी गामा का अपोज किया, वास्को डी गामा का भारी विरोध किया। उन्हें वास्को डी गामा से एलर्जी किस बात की थी? They are rivals, okay, traders हैं दोनों के दोनों, दोनों ही मसाला लेने आए हैं। वास्को डी गामा जब भारत से वापस जा रहा था, देन यहां से उसको विदाई में हमने कुछ मसाला दिया और वह उस मसाले को जाकर के वहां बेचा पुर्तगाल में, and he earn 60 times profit. तो लिख लीजिए आगे, Vasco earn 60 times profit of his expenditure, expenditure by selling the spices, by selling the spices. Vasco da Gama अच्छा था कौन? एक लुटेरा, एक कार्टोग्राफर जिसे मैप का थोड़ा बहुत नॉलेज है, जो केप ऑफ गुड होप के रास्ते केप ऑफ गुड होप की खोज किया था बार्थोलोम्यो डियाज ने, अपने लास्ट, लास्ट वीडियो में पढ़ा होगा। जिन लोगों ने अब तक वो वीडियो नहीं पढ़ा है वो वीडियो जाकर के आप लोग जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। हाँ, modern history पार्ट 1 का वीडियो, इंट्रोडक्शन वीडियो है वो, आप लोग जरूर देखिएगा, उसमें मैंने बहुत सारी बातें मेंस की की हैं। ओ ये ध्यान दीजिएगा, ये भी जो वीडियोस हैं modern history के भी, वो भी प्री कम मेंस ही होंगे।
तो वास्को डी गामा एक कार्टोग्राफर वहां से पहुंचा पुर्तगाल से, और यहाँ उसको जितना पैसा जितना मसाला मिल गया था, एनी how थोड़ा बहुत जो मसाला मिला हो उसे जाकर के बेचा और बेच करके साठ गुना धन कमाया। अब रातों रात वास्को डी गामा रोडपति से करोड़पति। अब तो लोग पूछेंगे ना कि भाई इतना पैसा कहां से आया। लोगों के जहन में हुआ कि वास्को डी गामा के हाथ खजाना लगा है। अब लोग जानना चाहते हैं कि भाई खजाना कहां से आया, तुम्हारे हाथ जो खजाना लगा है वो खजाना आया कहां से, लोग जानना चाहते हैं। ये खजाने का राज क्या है, ये खजाना तुम्हारा जो है वो खजाना कहां से आया है। क्या जानना चाहते हैं कि वो खजाना जो तुम्हारे हाथ लगा है वो खजाना कहां से। क्लियर। दूसरी बड़ी बात वो कहता है कि अब सबको बताएगा वास्को डी गामा। जैसे ही वास्को डी गामा ने बताया कि देखो भैया एक देश है भारत, ये रास्ता है जाने का, अब लोग भारत के लिए दौड़ पड़ेंगे, भारत आने का एक रेस स्टार्ट हो जाएगा और फिर आपको पूछा जाएगा second Portuguese expedition, second Portuguese expedition, दूसरा पुर्तगाली एक्सपीडिशन जो है किसने लीड किया और दूसरा पुर्तगाली एक्सपीडिशन भारत में कौन लेकर के आया था। तो this was came under the leadership of Pedro Alvares Cabral. क्या नाम था उस व्यक्ति का? Pedro Alvares Cabral. अच्छा, इसे अच्छे से मालूम था कि भारत आते ही इसका झगड़ा, इसका जो सामना होगा वो पोर्चुगीज से होगा, सॉरी वो अरेबियन से होगा। इसने अरब सागर में, अरेबियन सी में ही एक अरबी जहाज को पकड़ा और उसे जमोरिन को गिफ्ट कर दिया। तो इस बात को भी नोट कीजिए कि captured, he captured an Arabian sea, an Arabian ship, Arabian ship in Arabian Ocean या Arabian Sea and gifted it to Zamorin, and gifted it to जमोरिन। और क्या किया, इसे जमोरिन को गिफ्ट कर दिया। अरेबियन सी, सी में एक जहाज पकड़ा और उससे जमोरिन को गिफ्ट कर दिया। अब सवाल ये उठता है कि जब ये जीत ही रहा था तो उसे क्या जरूरत था इस जहाज को जमोरिन को गिफ्ट करने के, अपने पास रख लेता। कि जमोरिन वाज द पर्सन जो उसको क्या करेगा, जो इसको सहूलियतें प्रदान करेगा, जो इसको हेल्प करेगा इन हिज ट्रेड्स। जमोरिन क्या करेगा, इसको इसके ट्रेड्स में हेल्प करेगा। Got it? तो इसने क्या किया, जमोरिन को वो जहाज गिफ्ट कर दिया। एंड देन ट्रेड स्टार्ट हो गया दोनों टाइम का, दोनों, दोनों तरफ से। अब वास्को डी गामा को एक बार पैसा मुंह लग चुका है, वो मानेगा थोड़ी। इन फिफ्टी, ये 1500 में आया है, सेकंड एक्सपीडिशन जो है वो 1500 में आया है। और इन 1502, इन 1502 Vasco da Gama came in India for second time. Vasco da Gama दूसरी बार भारत आया। कब आया दूसरी बार भारत? 1502 में वास्को डी गामा दूसरी बार भारत आएगा और अभी वहां वो रुकेगा नहीं। इन फिफ्टीन जीरो, इन 1524 Vasco came in India for third time, came in India for third time and died in India at Cochin and his tomb is in Goa. And his tomb is in Goa. और इसका मकबरा कहाँ है? गोवा में है। तो <clears throat> समझ लीजिए फिर से, वास्को डी गामा पहली बार कब आया? 1498। कैसे आया? Via Cape of Good Hope आया। केप ऑफ गुड होप कहाँ पे है? Cape of Good Hope is in South Africa, Cape Town. किस जहाज से आया? उसके जहाज का नाम था गैरीब्रिल। मिला किससे? मिला जमोरिन से, जो कालीकट का राजा था। और किसकी हेल्प से आया? तो अब्दुल, अब्दुल मजीद की हेल्प से आया। ये सारे सवाल आपको जानने हैं। <coughs> आपको ये सारे सवाल जानने हैं। किसकी हेल्प से आया? अब्दुल मजीद की हेल्प से आया। क्लियर है? अगली बात है इसमें कि वास्को डी गामा दोबारा आया 1502 में और तीसरी बार आया, सॉरी दोबारा आया 1502 में और तीसरी बार आया 1524 में। अब वास्को डी गामा का चैप्टर यहाँ पे क्लोज हो रहा है क्योंकि वास्को डी गामा 24 में आता है, 24 में उसकी डेथ हो गई, कोचीन में वो मरा और उसका टॉम बनाया हमने कहाँ पे? गोवा में। हमने तो पोर्चुगीज नहीं बनाया था गोवा में, ठीक है, उसे गोवा में दफनाया गया। अब जो टॉपिक शुरू होगा इसमें वो होगा पोर्चुगीज ट्रेड्स। दरअसल अब पुर्तगाल का राजा सोच देख रहा है कि जो आया वही अमीर, जो आया वही अमीर। तो पुर्तगाल का राजा क्या करेगा? ट्रेड स्टार्ट करेगा। तो इसकी तीन फैक्ट्रियां लगेंगी। लिखिए first three factories of Portuguese, first three factories of Portuguese. पहली फैक्ट्री लगी है इसकी 1503 में कोचीन में, 1503 कोचीन। इसकी दूसरी फैक्ट्री लगी है 1505 में कन्नूर में और इसकी तीसरी फैक्ट्री लगी है 1510 में गोवा में। फर्स्ट फैक्ट्री, सेकंड 1505 कन्नूर और थर्ड फैक्ट्री 1524 गोवा। पहली फैक्ट्री कोचीन में, दूसरी फैक्ट्री कन्नूर में और तीसरी फैक्ट्री गोवा में। सी सी जी तीन पाँच दस, फिफ्टीन जीरो फाइव, फिफ्टीन तीन पाँच, सॉरी तीन पाँच दस, कोचीन, कन्नूर, गोवा। ये इसकी तीन फैक्ट्रियां लग गई। अब तीन फैक्ट्रियों के एस्टेब्लिशमेंट के बाद एक आदमी ऐसा चाहिए था जो इसके पूरे ट्रेड्स को ऑर्गेनाइज करे। तो in 1505 when the second factory was established, then a person named Francisco de Almeida was appointed as the viceroy of Portuguese company in India. Okay, so note down. जब दो फैक्ट्रियां लग गई तब एक आदमी जिसका नाम है Francisco de Almeida, Francisco de Almeida, ये इसका टेन्योर है। और लिखिए first Portuguese viceroy in India, First Portuguese viceroy in India. ध्यान दीजिएगा यहाँ पे दो टर्म आए हैं, एक टर्म है फैक्ट्री। आप फैक्ट्री का मतलब कारखाना मत समझिएगा, यहाँ पे फैक्ट्री का मतलब जस्ट वेयर हाउस। क्या है? वेयर हाउस, जहाँ पे प्रोडक्शन कुछ नहीं होता है, क्योंकि मसालों में प्रोडक्शन तो खेत में हो रहा है, कल्टीवेशन हो रहा है, तो क्यों उसे स्टोर करके रखोगे ना, दालचीनी, इलायची, लौंग, काली मिर्च, तो उनको क्या कर रहा है वो एक जगह स्टोर कर रहा है, और वही उनका जो वेयर हाउस है, जो उनका स्टोर हाउस है, that is the factory. Their warehouse and store house are as the factory. Is that clear? So 1505 to 1509, Francisco de Almeida, first Portuguese viceroy in India. कौन था ये? भारत का पहला पोर्चुगीज वायसराय था। Viceroy means a managerial post, a manager. Okay, viceroy is the managerial post. Viceroy means he is just a manager. Clear है? ठीक। अब इसने फंक्शन लिखिए, फंक्शन ने काम क्या क्या किया? इसने पहला काम किया है, ही इंट्रोड्यूस ब्लू वाटर पॉलिसी, जिसका पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट काम है, ही इंट्रोड्यूस्ड, देखिए, ही इंट्रोड्यूस्ड ब्लू वाटर पॉलिसी। क्या किया इसने? इसने ब्लू वाटर पॉलिसी चलाया है। ब्लू वाटर पॉलिसी का मतलब होता है शांत जल की नीति। कुछ किताबों में लिखा होगा नीले जल की नीति, ठीक है, वो इसका ट्रांसलेशन है, इसका मतलब है शांत जल की नीति। आप कहोगे कि सर शांत जल की नीति होता क्या है? कई एग्जाम, कई कमीशन ऐसे, ऐसा छत्तीसगढ़ कमीशन है या, अ, राजस्थान कमीशन है, जहां पे शॉर्ट मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं, जहां पे 2 मार्क्स 5 मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं, 4 मार्क्स 5 मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं और 2 टू 3 मार्क्स के क्वेश्चन भी आते हैं। वहां पे आपसे मेंस में पूछ सकता है what do you mean by blue water policy. अगर आप upsc देंगे तो ब्लू वाटर पॉलिसी पे पूरा एक सवाल फ्रेम करेगा, क्या है ये। Blue water policy is the policy to fortify the coastal areas of India. तो लिख लीजिए, it's a policy of fortification, it's a policy of fortification, it's a policy of fortification at coastal region of India.
It's the it is a policy of fortification fortification at the coastal region of India. ये कोस्टल रीजन पे क्या हुआ? फोर्टिफिकेशन किया गया है। क्या किया गया है? कोस्टल रीजन पे ये फोर्टिफिकेशन किया गया है। बोलो क्लियर है? It is a policy of fortification at the coastal region of India. क्यों किया गया fortification? To establish the trade monopoly. क्यों? टू एस्टैब्लिश, सवाल आएगा, द ट्रेड मोनोपोली। क्या किया गया? ट्रेड मोनोपोली को एस्टैब्लिश करने के लिए, व्यापारिक एकाधिकार को स्थापित करने के लिए ऐसा किया गया था। यहाँ पे एक ट्रेड मोनोपोली के लिए किया गया। आपको मैं दिखाता हूं कि हुआ क्या था एक्चुअली। आइए, आप लोगों ने भारत देखा है, ठीक है, यह है भारत, थोड़ा सा ये तिकोना और होगा, ठीक है। भारत में आपको पता होगा यहाँ पे है अरेबियन सी, यहाँ पे है इंडियन ओशन और यहाँ पे है बे ऑफ बंगाल और यहाँ पे है Gulf of Mannar, sorry Gulf of Khambhat, Khambhat. एक सवाल है मेरा कि गल्फ का मतलब भी खाड़ी होता है, बे का मतलब भी खाड़ी होता है, इन दोनों में अंतर क्या है? Why this region is known as gulf and this region is known as bay? चलिए मैं बताता हूं आपको। देखो बेटा, खाड़ी का मतलब होता है वह वाटर बॉडी जो तीन तरफ से लैंड से घिरी हुई हो। The water body which surrounded with the land at the three sides, and if the water body is at the narrow shape that known as gulf, and if it is on the broad up shape then known as the bay. अगर वह घाटी बहुत सकरी होगी, पतली होगी तो उसे गल्फ कहेंगे, लंबी होगी, चौड़ी होगी, ब्रॉड होगी तो उसे क्या कहेंगे? उसे बे कहेंगे। ठीक है, क्लियर है? बे और गल्फ का अंतर क्लियर है? ठीक है, आगे हम लोग बात करेंगे कि अब वो चाहता क्या है ब्लू वाटर पॉलिसी में। तो वो जो है, ये जो रीजन है ये जो रीजन है, ये ये जो पूरा रीजन है वो इस रीजन पे कब्जा करना चाहता है। The fortification of coastal range of Arabian Sea and Indian Ocean was considered as blue water policy. क्यों चाहता है कब्जा करना? बिकॉज अगर उसका इस कोस्टल रीजन पे कब्जा होगा तो उससे उसका ट्रेड मोनोपोली स्टैब्लिश हो जाएगा, क्योंकि जिसका समुद्र पर कब्जा है उसी का व्यापार पर कब्जा है। इसका समुद्र पर कब्जा है, इसी वजह से इसका व्यापार पर भी कब्जा होगा। That's why he willing to establish the trade monopoly, that's why he willing to establish the trade monopoly. बोलो, इज दैट क्लियर? व्यापार पे कब्जा क्यों है? क्योंकि उसका वहां पे भी कब्जा है, इसलिए उसका व्यापार पे कब्जा है। इज दैट क्लियर? चलिए आगे हम लोग चलते हैं। आपको समझ में आ गया होगा कि ट्रेड मोनोपोली स्टैब्लिश कैसे होगी, क्योंकि भैया देखो सामान एक ही है। अब जब भी कोई व्यक्ति कोई यहां से अगर इसको क्रॉस करेगा तो इस रीजन में जैसे वो एंट्री करेगा उसको लेना होगा cards. Cards means permit. And all traders, all Gujarati, Arabian, Egyptian traders must have to purchase the cards by crossing the Portuguese territory to enter in the Arabian Sea. किसी भी गुजराती, पुर्तगाल, गुजराती या किसी अन्य यूरोपीय, यूनानी, मिस्र, अरबी किसी भी व्यापारी को अगर अरब सागर से व्यापार करना है तो उसके लिए जरूरी है कि वह जो है हर हाल में पुर्तगाली सीमा से होकर के गुजरेगा और पुर्तगाली सीमा में प्रवेश करने का वह प्रवेश शुल्क देगा ही देगा। That is the trade monopoly establish करने का ये टूल था, that is the blue water policy. ठीक है, इसके बाद क्या हुआ कि एक बैटल होगा with the joint Muslim venture होगा और उस ज्वाइंट मुस्लिम वेंचर में ये हार जाएगा। इन 1508, देख लीजिए, in 1508 Almeida was defeated by a joint Muslim naval venture. Naval venture. एक संयुक्त मुस्लिम नौसैनिक बेड़े से ये हार जाएगा। हम जब बात करते हैं कि ज्वाइंट मुस्लिम वेंचर है तो इसमें कौन-कौन से मुस्लिम है, तो इसमें गुजरात प्लस इजिप्ट और प्लस टर्किश, ये तीन मुस्लिम वेंचर है। ये तीनों की नौसेनाओं से युद्ध हुआ, जिस युद्ध में पुर्तगाली हार गए, अल्मीडा हार गया और इसी लड़ाई में अल्मीडा का बेटा भी मारा गया। But before his return in 1509, in 1509 before his return, Almeida defeated them. Almeida defeated them. Almeida ने क्या किया? इनको पराजित कर दिया, इनको हरा दिया। Almeida defeated them. उसके बाद अल्मीडा की यहाँ से वापसी हुई। अल्मीडा यहाँ से वापस जरूर गया है, लेकिन इनको पराजित करके गया है। क्लियर है? अब अल्मीडा जाएगा और अल्मीडा की जगह एक व्यक्ति आएगा, उसका नाम होगा Albuquerque, Alfonso de Albuquerque. Albuquerque was considered as the real founder of the Portuguese empire. इसे पोर्चुगीज एम्पायर का हम लोग रियल फाउंडर कहते हैं। क्यों कहते हैं, आइए जाना जाए। Alfonso de Albuquerque, Alfonso de Albuquerque इसे क्या कहते हैं हम लोग? हम लोग इसे एल्बुकर्क इसका नाम रखा गया है और अल्फांसो डी एल्बुकर्क क्या कहा गया? अल्फांसो डी एल्बुकर्क। कौन था ये एल्बुकर्क? क्या किया इसने? He was considered as the real founder of Portuguese Empire in India. Real founder of Portuguese Empire in India. He was considered as the real founder of Portuguese Empire in India. इसे भारत में पुर्तगाली साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसे? भारत में पुर्तगाली साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक क्यों कहा जाता है इसे? Why he was known as the real founder of Portuguese Empire? था कौन ये? ये दरअसल सेकंड पोर्चुगीज वायसराय है। कौन है ये? सेकंड पोर्चुगीज वायसराय है, जिसका tenure 1509 till his death in 1515। 1509 में वायसराय बना था और 1515 में मर गया। लेकिन इसे रियल फाउंडर क्यों कहते हैं? कुछ तो इसने काम किया होगा। क्या काम किया था इसने? Let's see. इसका पहला काम था कि इसने गोवा को बीजापुर के सुल्तान यूसुफजई आदिल शाह से जीता था। दरअसल गोवा को पुर्तगाली जीतने की कोशिश कर तो रहे थे, लेकिन गोवा को जीत नहीं पाए। और पूरे वेस्टर्न कोस्ट पे आप देखो, इस पूरे रीजन में एक छोटा सा गोवा ही था जो उनके लिए नाक का सवाल था, जो उनके लिए बड़ा सरदर्द था, क्योंकि गोवा को जीतने की कोशिश की तो गई, लेकिन पुर्तगाली गोवा को जीत नहीं पाए, हार गए। और छोटा सा गोवा उनके लिए यक्ष प्रश्न बन चुका है, नाक का सवाल बन चुका है। अब वो आते क्या करेगा, तो सबसे पहला काम करेगा कि वह गोवा को जीतेगा। तो लिखिए कि conquered Goa, Goa from Sultan of Bijapur, Sultan of Bijapur Yusuf Jai Adil Shah. तो इसने क्या किया, अपना हेडक्वार्टर कोचीन में एस्टेब्लिश किया। हेडक्वार्टर होना बहुत जरूरी है। हेडक्वार्टर होने से क्या होता है कि जो अंपायर होगा वो ठीक से गाइडेड होगा, ठीक से कंट्रोल्ड होगा। इसलिए क्या आपको चाहिए, आपको हर हाल में एक हेडक्वार्टर चाहिए ही चाहिए, ठीक है। तो he establish his headquarter at Cochin. तीसरा काम इसका हम लोग नेक्स्ट पेज पे देखते हैं। इसका तीसरा काम हुआ ये कि अब ये हेडक्वार्टर बना चुका है, जीत चुका है। अब ये चाहता है कि यहाँ पे इसका जो है एम्पायर और मजबूत हो, लोग ज्यादा हो गए, लैंड बहुत ज्यादा इसने एक्वायर कर लिया, लेकिन लोग कम थे, पॉपुलेशन कम थी। तो बेचारा भाग के आया मेरे पास। हमने कहा काहे इतना परेशान हो? अरे मास्टर साहब क्या बताएं, हम चाहते हैं कि हमारा पॉपुलेशन बढ़े। मैं फिर जाके बढ़ाओ, हमारे पास काहे आए हो भाई, हम उसमें क्या कर सकते हैं? अरे आपसे हम उपाय पूछने आए हैं कि how to increase the population, हम पॉपुलेशन कैसे बढ़ाएं, ये उपाय हम आपसे जानना चाहते हैं, आपसे पूछना चाहते हैं। हमने कहा देखो दो तरीका है, या तो पुर्तगाल जाकर के अपना बीवी बच्चा माँ बाप भाई बहन जितना भी रिलेटिव उनको भरो जहाज में और ले आओ। कहा दूसरा, हमने कहा दूसरा ये कि यहीं भारत में भारतीय महिलाओं से शादी करो, यहीं शादी, यहीं प्रोडक्शन, यहीं पॉपुलेशन। मैं समझ सकता हूं कि कौन सा तरीका आपको अच्छा लगा होगा, वही वाला इसको भी अच्छा लगा, दूसरा वाला। दूसरा ब्याह करा तो पुरुष हमेशा राजी है। He promoted Portuguese male to married with the Indian female. क्यों? क्योंकि इसे भारत के लोकल का सपोर्ट चाहिए था भारत में स्टेब्लिश होने, इसे भारत के लोकल्स का सपोर्ट चाहिए था खुद को भारत में स्टेब्लिश करने के लिए। Is that clear? तो लिखिए कि promoted Portuguese male to marry with Indian women. He promoted Portuguese male to marry with Indian women. क्यों? क्योंकि इसे लोकल का सपोर्ट। और इसने चौथा काम किया he prohibited he prohibited sati system from Portuguese empire. इसने सती प्रथा को पुर्तगाली साम्राज्य से क्या किया? समाप्त कर दिया। He prohibited sati system from Portuguese empire. इसने कहा कि देखो सती उती मत हो, क्योंकि भाई पोर्चुगीज मेल जो है कंटिन्यूअस युद्धों में लगे हुए थे, तो ऑब्वियस सी बात है कि डेथ भी होगा, कैजुअलिटीज भी होंगी। अब अगर महिलाएं मर गई तो पुर्तगालियों से कोई रिश्ता बचा? नहीं बचा। तो पोर्चुगीज से कोई रिश्ता नहीं बचा, भाई जिसका बेटी से रिश्ता नहीं उसका दामाद से क्या रिश्ता है, तो उस पूरे गांव का समाज का रिश्ता पुर्तगाली से टूट जाएगा। इसने क्या किया, कहा विधवा पेंशन ले लो, विडो रीमैरिज कर लो, कुछ भी करो, जियो मरो मत, ताकि वो रिलेशंस, वो बॉन्ड क्या रहे, मजबूत बना रहे, वो रिलेशन सर्वाइव करता रहे, वो रिल-, वो रिलेशन सस्टेन करता रहे। आपके मन में एक और सवाल आ रहा होगा, हालांकि मैं जानता हूं आपके मन में कोई सवाल नहीं आता है, फिर भी मैं आपके सवालों का सवाल हूं और मैं आपके सवालों का जवाब भी हूं। मैं ही सवाल हूं, मैं ही जवाब हूं। ठीक है, ये मत पूछेगा क्यों, क्योंकि मैं मृत्युंजय बाहुबली हूं। तो आइए हम लोग बात करेंगे कि क्यों एक मुस्लिम या हिंदू पिता ने अपनी बेटी का ब्याह किससे किया, एक ईसाई के साथ किया। पोर्चुगीज क्या थे, सबके सब ईसाई थे, क्यों किया, उनसे शादी क्यों किया? कुछ तो वजह रहा होगा ना। देखो वजह साफ था, एक तो भारतीय पुरुष हाइट पांच साढ़े पांच फीट, पुर्तगाली पुरुष हाइट सिक्स प्लस, भारतीय पुरुष आड़ा तिरछा काला नीला हरा पीला लाल गुलाबी, और वो गोरे चिट्टे लंबे तगड़े। उसके बाद भारतीय पुरुष बेरोजगार और वो वर्किंग इन एमएनसी, भारतीय पुरुषों को क्या चाहिए? दहेज। उन्हें कोई दहेज नहीं चाहिए, बल्कि वो शादी का खर्च भी उठाने को तैयार है, बल्कि आपकी वो फिनेंशियली हेल्प भी करने को तैयार है। तो बताओ ब्याह किसका होगा? बताओ ब्याह किसका होगा? ऑब्वियस सी बात है कि फिर तो पोर्चुगीज का ही ब्याह होगा, और एक नहीं धड़ल्ले से ब्याह हुआ। और इस तरह से इसने भारत में पोर्चुगीज अंपायर को पूरी तरह से बहुत मजबूती से स्टेब्लिश किया। इसी वजह से इसे भारत में पोर्चुगीज अंपायर का रियल फाउंडर कहा जाता है। ठीक है गाइस, पोर्चुगीज यहाँ पे खत्म नहीं हुआ है, हम लोग इसके बाद के वायसराइज की बात करेंगे अगले सेशन में। अभी के लिए यहीं तक, हम फिर मिलेंगे। Thank you so much. लेकिन उसके पहले आपको मैं बता दूं कि फटाफट इसको आपको सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है, अपने दोस्तों को बताना है और कमेंट करके बताना है कि आपको सेशन कैसा लगा। तो keep studying, keep learning, enjoying the session and thank you so much for your love and support. जय हिंद।